Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बनाएंगे चावल के आटे के पापड़। तो ये पापड़ बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं और 100% गारंटी है कि आपके पापड़ बिल्कुल भी नहीं फटेंगे अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे। और हमने यहाँ पे देखिए चावल की कचरियाँ भी यहाँ पे बनाई है, तो आप इसे देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरी। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं कि हमने इसको किस तरह से बनाया है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए एक बाउल मैंने चावल का आटा ले लिया है। आप किसी भी कटोरी, बाउल या किसी भी चीज़ से मेज़रमेंट कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने एक कट एक बाउल आटा लिया है और एक ही बाउल में उसमें पानी डाल के और ये देखिए इस तरह का बैटर घोल के तैयार कर लूँगी, जिससे जब हम पानी में इसको मिक्स करेंगे तो इसमें गुठलियाँ नहीं बनने की हैं। तो अभी थोड़ा-थोड़ा पानी करके मैं इसका एक घोल बना लूँगी। अगर आप मेरे तरीके से इसको पापड़ को बनाओगे तो बिल्कुल भी आपके पापड़ नहीं फटेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए हमने इस तरह का घोल बना के पहले एक साइड रख लिया है, ये देखिए। और अभी हम चलते हैं गैस पे। तो यहाँ पे एक बड़े बर्तन में भगोने में मैं इसमें पानी डाल दूँगी। तो यहाँ पे हमने तो यहाँ पे हमने एक बॉल आटा लिया है और यहाँ पे मैं इसमें दो बॉल पानी डाल दूँगी। बाद में हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसमें पानी और डाल लेंगे। तो अभी इसमें मैंने यहाँ पे तीन चम्मच भर के मैं इसमें नमक डाल दूँगी। नमक थोड़ा अपने हिसाब से डालना, कमी पापड़ में नमक ज़्यादा हो जाता है। तो उसमें हमने एक चम्मच भर के ज़ीरा डाल दिया है और एक चम्मच यहाँ पे तेल डाल दिया है। और अभी इसको मिक्स कर लेते हैं और पानी में एक उबाल आने देते हैं। तो यहाँ पे पानी में ही देखिए उबाल आ चुका है। अभी जो आटा हमने घोल के रखा हुआ है वो इसमें ऐड कर देंगे। इसे अभी लगातार चलाना है। तो सारा घोल हमने यहाँ पे डाल दिया है इसमें। यहाँ पे ये आटा डालने से क्या होता है, अगर हम पहले से घोल के रखते हैं तो इसमें गुठलियाँ नहीं बनती, और अगर हम डायरेक्ट सूखा आटा यहाँ पे इस टाइम पे ऐड करते हैं तो इसमें गुठलियाँ बन जाती हैं, जो कि बहुत मुश्किल से ख़त्म होती हैं। तो फ्रेंड्स आपके पापड़ किस वजह से टूटते हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगी, वीडियो लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो अभी इसको हम लगातार चलाएंगे। तो अभी मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड करूँगी। तो यहाँ पे देखिए हींग, हींग का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है, और साथ में चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा यहाँ पे हम बिल्कुल वन पिंच खाने वाला सोडा डाल देंगे। तो अभी इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। आटा डालने के बाद ही बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगता है। ये देखिए आपको दिखाई दे रहा है कि कितना गाढ़ा होने लगा है। तो अभी मैंने यहाँ पे डाल देना है फूड कलर, क्योंकि हम ये ग्रीन कलर के पापड़ बनाएंगे तो इसमें मैं थोड़ा सा वन पिंच फूड कलर खाने वाला डाल दूँगी।
तो इससे पापड़ का कलर हमारा बहुत ही अच्छा आता है, जैसे बाज़ार में मिलते हैं एकदम उसी कलर के पापड़ हमारे यहाँ पे बन के तैयार होंगे। तो फ्रेंड्स, पापड़ की रेसिपी मैंने पहले भी आपके साथ में शेयर की है, जो कि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है। कलर डालना ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हो, वरना आप इसको स्किप कर सकते हो। तो ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है आटा हमारा यहाँ पे। तो अभी आटे में, इस आटे से मैं यहाँ पे थोड़ा सा आटा निकाल लूँगी और बाद में हम इसको अभी और पकाएंगे। तो इस आटे की हम यहाँ पे कचरियाँ बनाएंगे, इसलिए मैंने ये आटा थोड़ा सा गाढ़ा यहाँ पे निकाल लिया है और इसको हम ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इसमें और पानी डाल के इसको आटे को हमें पकाना है। तो कम से कम आटा हमें बीस पच्चीस मिनट तक आटे को पकाना है। अगर आपका आटा यहाँ पे गाढ़ा हो जाता है तो इसमें बार बार पानी डाल डाल के आप इसको पकाना, क्योंकि फ्रेंड्स पापड़ फटने का मेन रीज़न यही होता है कि हम आटे को कम पकाते हैं और जब हम उसको धूप में सुखाते हैं तो बीच से फट जाता है सारा पापड़। तो अगर आपको अच्छे से पापड़ बनाने हैं तो उसको कम से कम पच्चीस से तीस मिनट तक आटे को हमें पकाना है, तब इस तरह से आपके पापड़ बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। तो अभी हमने बैटर को ठंडा करके और हम छत पे धूप में लेके आ गए हैं। तो ये देखिए मैंने इसी तरह से सारे पापड़ बना लिए हैं। तो ये जो हमने बचा के रखा हुआ था गाढ़ा बैटर, तो ये देखिए मैं इस तरह की एक दूध की या किसी भी आप मोटी पॉलीथीन ले लीजिए थोड़ी, और उसमें मैं इसको भर लूँगी। और अभी एक रबड़ डाल के इसका मुंह हम ऊपर से बंद कर देंगे। तो यहाँ पे ये मिल्क पाउडर की पॉलीथीन है, मैं उसी में भर लूँगी। तो अभी इसमें हमें ये देखिए एक साइड से कोना कट कर लेना है यहाँ से। तो जितना भी छोटा बड़ा आपने कचरी रखनी है, जितनी भी मोटी, उसी हिसाब से आप इसमें से कट कर सकते हो। और यहाँ पे पॉलीथीन जो हमने नीचे बिछाई हुई है, इसके ऊपर मैंने थोड़ा थोड़ा तेल लगा दिया है, जिससे कचरियाँ सूखने के बाद में हमारी आराम से आसानी से छूट जाएंगी। तो ये देखिए पापड़ और कचरियाँ सारे हमने यहाँ पे बना के तैयार कर लिए हैं। तो आप किसी भी शेप में इसको बना सकते हो, गोल लंबी किसी भी तरह की कचरी आप बना के तैयार कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये देखिए दो दिन के बाद में यहाँ पे ये सूख चुकी हैं। तो आप देख सकते हो इनको बहुत ही अच्छे से हमारी दो दिन की धूप में काफ़ी तेज़ धूप निकलती है तो ये सूख चुके हैं। और पापड़ भी ये देखिए कितने बढ़िया पापड़ हमारे यहाँ पे, इसमें हाथ भी उंगलियाँ बिल्कुल दिखाई दे रही हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे पापड़ बन के तैयार हुए हैं। तो धनिया आपकी मर्ज़ी है, मैंने इसमें हरा धनिया भी डाला है, आप डालना चाहो तो डाल सकते हो। तो अभी मैं आपको ये देखिए एक पापड़ यहाँ पे फ्राई करके दिखाती हूँ। तो कोई भी फंक्शन है, प्रोग्राम है, बच्चों का मन करता है तो कभी भी आप इस पापड़ को जल्दी से बना सकते हो। तो ये देखिए कचरियाँ भी बहुत ही ज़्यादा हमारी क्रिस्पी कुरकुरी बन के तैयार होंगी। और घर पे बनाई हुई चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अच्छी हेल्दी होती हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारे यहाँ पे कचरियाँ बन के तैयार हैं। तो इसको भी निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप इसकी आवाज़ सुन सकते हो कि कितने क्रिस्पी, कितने कुरकुरे, बहुत ही ज़्यादा और बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छे टेस्टी हमने घर में बना के तैयार किए हैं। इसमें हींग का फ्लेवर है, चिली फ्लेक्स है, जीरा है, बहुत ही अच्छे टेस्टी पापड़ और कचरियाँ हमारे यहाँ पे बन के तैयार हैं। तो ये देखिए, एक तोड़ के दिखाती हूँ कितने क्रिस्पी और कुरकुरे हैं। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मैं आपको मिलती हूँ अपनी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाय।